इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ओल्मिस से पेच टेबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है. यह विभिन तरीकों से हाई बलड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करता है. यदि हाई बलड प्रेश का इलाज नहीं किया जाता है, तो आगे चलकर होट अटाइग, स्ट्रोक और किड्नी फेल होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं. आप ओल्मिस से पेच टेबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं. डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी. हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें. जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है. इसमें डायूरेटिक यानि की वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है. इसलिए सोने की चार घंट पहले इस दवा को लेने से बचना बहतर रहता है. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं, तब भी अधिक लाप के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तिमाल करें. आमतोर पर हाई ब्लड प्रेश में लक्षन नहीं होते हैं, और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपका होट अटेक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है. The most common side effect is dizziness. अन्य side effect में कमजोरी, सिर्ध दर्ध, ठकान, सीने में दर्ध और एडिमा शामिल हैं. इलाज नहीं किया जाता है, तो आपको स्थाए नुकसान पहुचा सकता है. आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले leaflet को जरूर पढ़ें और अगर आप side effect से परेशान है या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं. आपकी खुराक को adjust करना या कि इसी अन्य दवा को ट्राइ करना संभव हो सकता है. गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान इस दवा का सुझाव नहीं दिया जाता है और अगर आपको किड्नी या liver की बीमारी, hot में समस्या या diabetes है, तो आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछन को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद